हमारे आज के प्रेक्टिकल गायम है तू इस्टरी दर करेक्टरिस्टिक्स आफ जेनर डायोड जेनर डायोड के अभिलाक्षनिक वक्र का अध्यान करना इसके लिए हम देख लेते हैं एपरेटस इस एपरेटस में गीवन है एक वोल्ट मीटर एक मिली एमिटर और एक जेनर डायोड जिसमें एक टर्मिनल पॉजिटिव टर्मिनल है और एक टर्मिनल नेगेटिव टर्मिनल है यहाँ पर एक वेरियेवल गिवन है जिसके थू हम वोल्टेज सेट करते हैं और डिफरेंट डिफरेंट वोल्टेज पर करन्ट गेन करते हैं जेनर डायोट में हम forward bias और reverse bias दोनों में reading लेते हैं forward bias के लिए हम इस switch को forward पे set करते हैं similar voltmeter में भी हम इसको forward पे set करेंगे और milli emitter पे भी milli emitter के लिए जो forward bias की range है वो 10 milli ampere है जो कि यहां से 0 से 10 तक given है similar voltmeter के लिए जो forward bias की range है वो 1 volt है कि यहां पे given है अब reverse bias में set करने के लिए हम इस switch को reverse bias पे set करेंगे similar यह भी switch और इस switch को भी reverse bias में set करेंगे reverse bias के लिए इनकी जो range होगी milli emitter की range 5 milli ampere होती है और volt meter 10 volt तक की range show करता है अब हम connection देख लेते हैं तो सबसे पहले voltmeter को हम battery के साथ parallel connect कर जेते हैं जेनर diode का जो positive terminal है जो negative terminal है उसको हम milli emitter के positive के साथ connect करते हैं और milli emitter का जो negative है वो battery के negative के साथ connect करते हैं battery का जो positive terminal है वो diode के P terminal के साथ connect होता है इस तरह हमारा connection से complete हो जाता है अब हम observation table देख लेके हैं तो observation table में हमारा पास दो table है एक forward bias के लिए और दूसरा reverse bias के लिए तो forward bias के लिए हमें क्या क्या find करना है तो list count of voltmeter और list count of milli emitter यहाँ पे table में reading of voltmeter है और reading of milli emitter, voltmeter के corresponding हम milli emitter की reading find करेंगे similar हम reverse bias के लिए भी ऐसे ही value find करेंगे list count of voltmeter और milli emitter कैसे find करेंगे अब हम milli emitter का forward bias में list count find करते हैं तो forward bias के लिए यहाँ पे जो range है वो है 0 to 10 milli ampere तो इसके लिए जो list count होगा मारा इनके बीज में 0 से 2 के बीच में division कितने है 10 तो 2 upon 10 equal to हो जाएगा 0.2 milli ampere similar यहाँ पे forward bias के लिए अगर list count find करें तो voltmeter यहाँ पे voltmeter की जो range है वो 1 volt है और यहाँ से 0 से यह जो 0.2 है इनके बीच में division 10 है तो यहाँ पे list count होगा 0.2 upon 10 equal to 0.02 volt अब हम reading लेना इस्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले इसको 0.1 पर चला गया इसके corresponding 0.1 के corresponding हमारा पास current है वो 0 है ऐसे ही हम 0.5 और move करेंगे तो 0.2 पे भी हमारा current है वो 0 है फिर 5 division मूव करेंगे 0.3 volt पे भी हमारा current 0 है ऐसे ही move करते जाएंगे 0.4 उस पर भी हमारा current 0 है 0.5 देन 0.6 0.7 अब 0.7 पे जो हमारी जो हमारा current गेन हुआ है वो है 1 then move करेंगे 0.8 0.8 पे हमारा current है वो है 7 और हम value table ने put कर लेते हैं तो सबसे पहले देख लेते हैं list count of volt meter कितना था वो था 0.02 volt और अब जो voltage की corresponding जो हमें value मिली थी तो first reading जो थी हो 0 पे 0 then 0.1 पे भी 0 0 ऐसे ही कर देखते 6 तक हमें 0 मिला था और 0.7 पे जो हम value मिले थी वो मिले थी 1 और 0.8 पे जो value थी वो थी 7 इस तरह forward wise की reading complete होती है अब हम reverse wise के लिए reading देख लेते हैं अब हम reverse wise के लिए reading ले लेते हैं तो सबसे पहले इसको हम reverse wise में set करते हैं reverse wise में set करने के बाद हमारा list count जो है change हो जाएगा अब जो list count है volt meter के लिए नीचे वाली reading होगी तो यहाँ पर नगर list count find करना चाहें तो इनकी value जो है 2 है और total number of division 10 है तो इसका जो list count हो जाएगा वो हो जाएगा 0.2 volt similar यहाँ पर milli emitter की list count की बात करें तो यहाँ पर milli emitter का list count हो जाएगा 0.1 milli ampere अब हम reading लेना स्टार्ट करते हैं इस variable के थुरू हम five five division के difference पे current gain करेंगे तो first five division move किया तो वन बोल्ट वा वन बोल्ट पे हमें current 0 मिला है then two बोल्ट three बोल्ट पे भी 0 है four बोल्ट five बोल्ट पे भी हमें 0 current मिला है six बोल्ट six बोल्ट पे भी 0 है six बोल्ट के बाद जैसे ही हम move करेंगे six point two पे six point two पे हमें जो value मिली है वो मिली है one milli ampere जैन आगे move करेंगे अब six point two के आगे voltage constant हो गया है इसके बाद हमें move कोई भी voltage changes नहीं हो रहा है और उसके corresponding हमें जो current मिला है six point two पे again वो है two milli ampere और फिर आगे जब move करेंगे तो six point two पे ही हमें three ampere current gain हुआ है अब हम a value table में note down कर लेते हैं अब हम टेबल में value पूट का लेते हैं तो से पहले देख लेते हैं list count of volt meter जो भी था 0.2 volt list count of milli ammeter जो 0.1 milli ampere अब जो हमने reading लेखी first थी 0 1 2 3 3 4 5 6 फिर 6.2 पे voltage constant हो गया था जिसमें हमने reading ले थी 6.2 6.2 अब जो हमें current gain मिला था current gain हुआ था वह था 0 पे 0, 1 पे 0, 2 पे भी 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0 3 तिसरा हमें voltage के corresponding current gain हुआ है अब हम इनके बीच में graph plot करेंगे voltage और current के बीच में इसमें जो voltage है वो एक्स एक्सेस पे होगा और current य एक्सेस पे भूल 3 6 झाल झाल